हेलो हेलो फ्रेंड, आज मैं सिंधु घाटी सभ्यता में मोहन जोदड़ो को देखेंगे, जो सिंधु नदी के किनारे के तट पे बसा हुआ था। मोहन जोदड़ो से हमेशा किसी न किसी एग्ज़ाम आप देते होंगे, कोई भी एग्ज़ाम, उसमें एक क्वेश्चन जो है ना, एक से दो क्वेश्चन हर एग्ज़ाम में आपको देखने को मिलेगा। तो मोहन जोदड़ो को कैसे याद रखा जाए, इसे बहुत ही अच्छा टॉपिक है, इसको याद करने का बहुत ही अच्छा बेस्ट ट्रिक बनाए हम। देखिए, <clears throat> कोई आदमी था किसी गांव में, बहुत खुश रहते थे, बहुत ही गांव के अच्छे आदमी थे, बड़ा आदमी थे गांव के। याद रखना है, गांव के कैसा आदमी थे, बड़ा आदमी थे गांव के। कुछ दिन के बाद हुई क्या, <clears throat> इसकी किसी कारणवश मौत हो जाती है। तो मौत होने के बाद क्या होता है, इसको ले आ जाता है इस पे, फरकी पे। ये देखते होंगे आप लोग गांव में इस तरह का होता है जिस पे लाश को ले जाया जाता है। तो इसमें होता क्या, दो आदमी आगे होती है, दो आदमी पीछे होती है। तो इसे याद रखना है उन्नीस सौ बाईस। <clears throat> फिर यहाँ पे आने के बाद क्या होता है, इसको जलाया जाता है। तो जल जाता है जब, तो यहाँ पे बच जाता है राख। राख का ढेर होता है, राख का टीला बन जाता। उसके बाद क्या होता है, सब लोग आके क्या करता है, स्नान करता। स्नान करते हैं, शुद्ध होता है सब आदमी जलाने के बाद। फिर अपना घर आके कुछ दिन के बाद, कुछ दिन बाद क्या होता है, प्रतिभोज होता है, जिसमें हम क्या खाते हैं, अन्न खाते हैं। <clears throat> तो इस भोज में देखते होंगे गांव सब में बहुत सारा पंडित पहुंचता है। उस पंडित को क्या किया जाता है, खाना तो दिया ही जाता है और कुछ गिफ्ट दिया जाता है। तो गिफ्ट उसमें क्या देते हैं हम, मूर्ति देते हैं। इससे याद रखना है हमको, मोहन जोदड़ो उस समय का सबसे बड़ा स्थल था, सबसे बड़ा स्थल था मोहन जोदड़ो, जो अभी कहाँ है, पाक में है, यानी कि पाकिस्तान में है।
इसका खोज हुआ था कब? 1922 में इसका खोज हुआ था। मोहनजोदाड़ो का खोज कब हुआ था? 1922 में। 1922 कैसे याद रहेगा? मोहन जब मरने के बाद इसको ले जाने लगा तो दो आदमी आगे दो आदमी पीछे, तो याद हो जाएगा क्या? बाईस, उन्नीस सौ बाईस। तो इसको उसके बाद क्या हुआ, जब ले गया जलाया तो राख बचता, जलने के बाद क्या बचता है? राख। तो इसका खोजकर्ता कौन था? खोजकर्ता कहेगा तो राखाल दास बनर्जी, राखाल दास बनर्जी, राखाल दास बनर्जी। और राख का टीला बोला जाता है। तो मोहनजोदाड़ो क्या कहते हैं? मृतकों का टीला। क्या कहते हैं? मृतकों का टीला कहा जाता है। मोहनजोदाड़ो क्या कहते हैं? मृतकों का टीला कहते हैं। सबसे बड़ा स्नानागार पाया जाता है मोहनजोदाड़ो में, बड़ा स्नानागार पाया जाएगा। जो भवन था बहुत बड़ा भवन था, उसमें नहाने का था, जिसको अभी स्विमिंग पूल कहते हैं आप लोग। और सबसे बड़ा अन्न, मरने के बाद स्नान किया शुद्ध हुए, कुछ दिन के बाद प्रतिभोज होता है, उस भोज में आप क्या होता है, भोजन मिलता है, उसमें अन्न मिलता है खाने को। तो सबसे बड़ा अन्नागार क्या था? अन्नागार। सबसे बड़ा अन्नागार कहेगा तो मोहनजोदाड़ो में था, बड़ा अन्नागार था। तो भोजन हुआ, पंडित जी आए, सबको शुद्धिकरण को उसको क्या मिले? मूर्ति। तो इसमें क्या कहेगा नटराज का? कांस्य मूर्ति का खोज कहाँ है? कांस्य मूर्ति की चर्चा कहाँ? मोहनजोदाड़ो में है। तो इस तरह आप पढ़िए, मोहनजोदाड़ो का कहीं भी कहीं रहेगा, इसका क्वेश्चन आपको नहीं मिस होगी। हर चीज़ इसमें क्लियर हो गया मोहनजोदाड़ो का, और उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। और भी किसी टॉपिक पे आपको क्वेश्चन चाहिए तो ये <clears throat> कमेंट कीजिएगा, उस टॉपिक पे हम आपको बहुत ही अच्छे तरीके से बताएंगे, जो कभी आप नहीं भूलिएगा। ठीक है, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।